maharashtra Congress के प्रदेश अध्यक्ष Nana Patole ने जब से ncp की शिकायत सोनिया गांधी से की है, तब से राज्य की सियासत में अटकलों का दौर शुरू हो चुका है। maharashtra की सियासत में अब यह कहा जा रहा है कि आने वाले समय में maha vikas aghadi सरकार में बिखराव हो सकता है। यह भी संभावना है कि यह सरकार पांच साल का कार्यकाल पूरा करने के पहले ही धड़ाम से गिर जाए। इसके पीछे सिर्फ पटोले की शिकायत ही नहीं, बल्कि अतीत में भी कई मामले निकल करके सामने आ चुके हैं। जब तीनों ही दलों में आपसी मतभेद उभर करके मीडिया और जनता के बीच में पहुंचे हैं। आज हम आपको ऐसे मामलों से रूबरू करवाएंगे जो कि निकट भविष्य में maha vikas aghadi में अलगाव की बड़ी वजह बन सकते हैं। Nana Patole ने सोनिया गांधी से ncp की जो है शिकायत में कहा था कि ncp maharashtra में अप्रत्यक्ष रूप से कांग्रेस को खत्म करने के मंसूबे से काम कर रही है। वो भारतीय जनता पार्टी के साथ में मिलकर के कांग्रेस के खिलाफ में साजिश कर रही है। ऐसे कई वाक्य जो है निकल करके सामने आए हैं जब ncp ने कांग्रेस की पीठ में खंजर घोंपा है। Nana Patole ने कहा कि भिवंडी में कांग्रेस के सत्रह पार्षदों को तोड़ करके ncp ने अपनी पार्टी में शामिल करवाया है। वहीं अमरावती बैंक के मामले में भी कांग्रेस का साथ देने की बजाय राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि sharad pawar ने bjp का साथ दिया। इसके अलावा भांडरा गोंदिया के निकाय चुनाव में भी ncp ने कांग्रेस की जगह भारतीय जनता पार्टी का समर्थन किया। maha vikas aghadi सरकार के गठन के बाद वित्त विभाग की जिम्मेदारी ncp के पास में है। इसके अलावा गृह मंत्रालय भी ncp ने अपने पास में रखे हुए हैं। ऐसे में कांग्रेस और shivsena के विधायकों ने कई बार ncp और अजीत पवार पर खुलेआम ये आरोप लगाया है कि उन्हें उचित मात्रा में निधि आवंटित नहीं की जाती है। उनके साथ हमेशा सौतेला व्यवहार किया जाता है, जबकि ncp के विधायकों को फंड देने में कोई भी कोताही नहीं बरती जाती। इस वजह से कांग्रेस और shivsena के विधायकों के चुनाव क्षेत्र में विकास कार्य नहीं हो पा रहे हैं। ये मामला भी maharashtra की सियासत में चर्चा का विषय बना था। इस तरीके के आरोप खुद कांग्रेस की कैबिनेट मंत्री यशोमती ठाकुर अजीत पवार पर लगा चुकी हैं। तो लगातार विवाद बढ़ता ही चला जा रहा है। जो, अ, कांग्रेस पार्टी है और ncp उनके बीच में जिस तरीके की नोकझोंक देती गई, देखी गई है और खास करके चीजों के आवंटन को लेकर लगातार Nana Patole sharad pawar पर हमलावर रहे हैं और shivsena के भी कई कद्दावर नेता ये कह चुके हैं कि पवार साहिब shivsena को अंदर अंदर खोखला करने में लगे हुए हैं। तो ऐसे में अब ये दरअसल चर्चा का दौर एक बार फिर से शुरू हो चुका है कि अगाड़ी सरकार बहुत जल्दी बिखरने वाली है, धड़ाम से गिरने वाली है। ये नामुमकिन सा लग रहा है जो फिलहाल दरअसल maharashtra से सियासी तस्वीर निकल करके सामने आ रही है उसके मुताबिक कि ये सरकार पूरे अपने पांच साल कर भी पाएगी। Nana Patole ने जब से सोनिया गांधी से शिकायत की है sharad pawar को लेकर के, लगातार maharashtra का राजनीतिक पारा चढ़ा हुआ है। बहरहाल इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड पर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं, कोई बड़ी अपडेट लेकर आऊं तो इस बात की जानकारी सबसे पहले आपको लगे।